haryana के Nuh में हुई हिंसात्मक घटना के बाद कुछ घटनाएं पलवल और बल्लभगढ़ में भी देखने को मिली। हालांकि पुलिस प्रशासन ने समय रहते इन पर काबू कर लिया। हमारे साथ फरीदाबाद के सांसद और केंद्रीय राज्य मंत्री कृष्णपाल गुर्जर जी हैं। कृष्णपाल जी, सबसे पहले Nuh घटना का जिक्र करें, क्या आपको लगता है कि जो शांति और सौहार्द की बात की जाती है haryana में, वो कहीं ना कहीं बिगड़ा है?
देखिए, निश्चित तौर पर बहुत दुर्भाग्यपूर्ण घटना है और बहुत पीड़ादायक ये वारदात हुई है। और हर वर्ष की बात ही विश्व हिंदू परिषद इस श्रवण मास में वहाँ पर शोभा यात्रा निकालती है। और इसी तरह इस बार भी जैसे हर साल इजाज़त लेते हैं प्रशासन से और रूट तय करते हैं, ये शोभा यात्रा भी इजाज़त के बाद और रूट पर निकाली जा रही थी। किसी को दूर दूर तक अंदेशा नहीं था कि इस तरह कोई सुनियोजित साजिश के तहत जुलूस पर गोलियां चलाएगा, पत्थरबाजी करेगा। हमें लगता है कि ये सुनियोजित साजिश थी। और जो haryana में पिछले साढ़े आठ साल से मनोहर जी की सरकार में haryana एक हरियाणवी एक की भावना के साथ सबको लेकर haryana का चौमुखी विकास किया जा रहा है, उसको, आ, उसको खराब करने के लिए, भाईचारे को साफ खराब करने के लिए ये साजिश रची गई है। ये जांच का विषय है, जैसे जैसे जांच आगे बढ़ेगी उसमें सारी तस्वीर साफ हो जाएगी।
भूपेंद्र सिंह हुड्डा कह रहे हैं कि मनोहर सरकार का फेलियर है ये, इतना बड़ा जुलूस निकल रहा था, इसके इनपुट होने चाहिए थे, वहाँ पे सिर्फ होमगार्ड लगाए गए थे।
देखिए, ऐसा नहीं है और मैं सबसे अपील करना चाहूँगा कि इसमें राजनीति ना की जाए तो ज़्यादा बेहतर होगा। अभी तुरंत इस भाईचारे को कायम करने का समय है, वहाँ शांति कायम करने का समय है, अमन चैन वहाँ कायम हो, सबको मिलकर इसका प्रयास करना चाहिए। इसको बढ़ाने के लिए कोई इस तरह के अनर्गल आरोप या राजनीति से प्रेरित बातें नहीं होनी चाहिए। ये समय उन पीड़ित परिवारों को सांत्वना देने का है, शांति कायम करने का है। तो मेरी सबसे अपील है ये कि वहाँ पर सब शांति व्यवस्था कायम करने के लिए सब उसमें सहयोग करें। और मेरा सभी लोगों से ये नम्र निवेदन भी है कि भाईचारे को बना के रखें, वहाँ शांति बना के रखें, कोई अफवाहों पर गौर न करें। दूसरी बात मैं कहना चाहूँगा, जैसे मैंने कहा, मनोहर जी की सरकार ने जो पिछले साढ़े आठ सालों में जो haryana एक हरियाणवी एक की भावना से जो haryana में सबको साथ लेकर haryana का विकास किया है, ये कहीं ना कहीं उसको खराब करने की साजिश है। उस भाईचारे को, उस सबको साथ लेकर चलने की जो नीति मनोहर सरकार ने बनाई है उस पर चोट करने की ये साजिश मुझे लगती है। लेकिन जांच का विषय है, जांच आगे बढ़ेगी तो सारी चीज़ें सामने आ जाएंगी।
मंत्री जी, एक सवाल कि Nuh में घटना हुई, उसके बाद उसके साथ लगी हुई आपकी लोकसभा फरीदाबाद है, पलवल में भी कुछ सुनने को आया, बल्लभगढ़ में भी कुछ इस तरह की सुनने आई, तो आपकी लोकसभा फरीदाबाद में क्या स्थिति है आज की तारीख में?
देखिए, बिल्कुल वहाँ पर सारी स्थिति मैं समझता हूँ कंट्रोल में है और वहाँ का प्रशासन और सरकार ने पूरी तरह से उसके लिए कार्रवाई की है। तो जो छुटपुट घटनाएं हुई हैं उस पर काबू पा लिया गया है। फरीदाबाद में अमन चैन है, भाईचारा है और अब सारी स्थितियों पर पूरे प्रदेश में मैं समझता हूँ काबू कर लिया गया है। स्थितियाँ, जो परिस्थितियाँ वो सामान्य हो गई हैं और अब जो ये आपराधिक तत्व हैं जिन्होंने इस तरह का कुकृत्य किया है, आगाजनी की है, आग, आग लगाई है, उन सब की गिरफ्तारियां भी शुरू हो गई हैं। और मैं इतना कह सकता हूं जिन्होंने भी ये साजिश रचकर ये निंदनीय कृत्य किया है उन सब के खिलाफ कठोर कार्रवाई होगी।
निष्पक्ष जांच की मांग सभी कर रहे हैं, निष्पक्ष जांच होनी चाहिए सभी पक्षों की।
लेकिन निश्चित तौर पर ये मनोहर जी की सरकार है, ये मोदी जी की सरकार है, जो भारत एक भारतवासी एक, जो haryana एक हरियाणवी एक की भावना से देश को आगे बढ़ा रहे हैं, प्रदेश को आगे बढ़ा रहे हैं। इसलिए निष्पक्ष जांच होगी, लेकिन निष्पक्ष जांच के बाद जो भी दोषी पाया जाएगा उसके खिलाफ कठोर से कठोर कार्रवाई होगी।
तो केंद्रीय राज्य मंत्री कृष्णपाल गुर्जर का कहना है कि निष्पक्ष जांच हो इस पूरे मामले में और कहीं ना कहीं जो विपक्ष हमला कर रहा है, मनोहर सरकार पे सवाल खड़े कर रहा है, कृष्णपाल गुर्जर का कहना है कि ऐसे मामलों में राजनीति नहीं करनी चाहिए। कैमरामैन लक्ष्य के साथ दिल्ली से SuryaSamachar के लिए विनय सिंह।